ये है टॉक्स न्यूज नेटवर्ड और आप देख रहे हैं पॉलिटॉक्स राजनीती का कच्चा चिठा राहुल गांधी ने लोकसभा चुनाओं के परिणाम के बाद 25 माई को हुई CWC बैठक में एक माहा के भीतर गैर गांधी को अध्यक्ष चुनने का वक्त दिया था ये मियाद 25 जून को खत्म होगी विपक्ष के रोल में भी पार्टी में धार नहीं दिख रही है जिससे आम जन में कॉंग्रिस को लेकर बेहद घलत मैसिज जा रहा है लहाजा अब कभी भी ये एहम बैठक बुलाई जा सकती है राहुल गांधी साफ कह चुके हैं कि वो गजनेताओं के सामने राहुल ने अपने इस्तीफे की पेश रश की लेकिन उनका इस्तीफा खारिच कर दिया गया उसके बाद कई नेताओं ने राहुल गांधी को इस्तीफा वापस लेने की मनुहार की हाला कि राहुल ने साफ कह दिया कि वो साधरन कारेकरता की तरह अब लेकिन ये तैह है कि राहुल अपना इस्तीफा वापस किसी भी सूरत में नहीं लेंगे ऐसे में CWC बैठक बेहद एहम होगी सभी को ये भी इंतजार रहेगा कि बैठक में नए अध्यक्ष नाम पर मोहर लग जाएगी या फिर नए अध्यक्ष चुन्ने का प्रस्ताव पारित होगा नए अध्यक्ष चुन्ने में कॉंग्रेस के सामने क्या समस्या है इस सवाल का किसी के पास जवाब नहीं है जानकारों का कहना है कि कोई भी नेता सीता राम केसरी नहीं बनना चाहता सब को पता है कि गैर गांधी परिवार का नेता महज नाम का अध्यक्षोगा इसलिए कोई भी दिगज नेता यस मैम के रूप में भूमे का निभाने से बच रहा है एंटिनी ने खराब स्वास्थे का हवाला दे कर पल्ला ज़ाड लिया विड़ो गोपाल संगठन महासचिव के तौर पर ही काम करने के इच्चुक दिख रहे हैं अशोग गहलोद भी अध्यक्ष बनने को लेकर बिल्कुल भी रुची नहीं दिखा रहे हैं अब किसी एक को तो अध्यक्ष बनाना बेहत जरूरी हो गया है जितनी देरी करेंगे हालात और विगठ हो जाएंगे पॉलिटॉक्स के लिए दिनेश डांगी की रिपोर्ट